नमस्कार दोस्तों, gmr infra के शेयर में आज के ट्रेडिंग सेशन में 0.47 परसेंट का आपको क्लियर गिरावट नजर आ रहा है। उसी के साथ देखेंगे स्टॉक आपको कंटिन्यूसली यहाँ पे गिरता हुआ नजर आ रहा है। आज की ट्रेडिंग सेशन में भी आपको छोटी सी रेड कैंडल बनता हुआ देखने को मिल रहा है। तो क्या यहाँ पे स्टॉक में और भी गिरावट बनेगा या फिर स्टॉक यहाँ पे सपोर्ट लेके फिर से ऊपर भी बढ़ सकता है क्या? अगर ऊपर जाएगा तो क्या टारगेट रहेगा, नीचे जाएगा तो क्या सपोर्ट लेवल रहेगा? सभी कंडीशन को इस वीडियो में क्लियरली समझने वाले, तो इस वीडियो को कंप्लीटली एंड तक जरूर देखिए। दोस्तों gmr infra को डिटेल में समझने के लिए मैं आपको लेकर आऊँ यहाँ पे एनएसई के वेबसाइट पर। अगर आप नोटिस करेंगे आज की जो आपको ओपनिंग प्राइस आपको दिखाई दे रहा है eighty four point eight zero में है, लो लगा यहाँ पे eighty two point six zero और हाई लगा eighty five point three five में। उसी के साथ देखेंगे यहाँ पे दोस्तों अगर आप नोटिस करेंगे एओम ऑर्डर को देखें तो नौ लाख बाईस हज़ार दो सौ अट्ठारह क्वांटिटी जो कि आपको बाइंग साइड में दिखाई दे रहा है। दोस्तों नौ लाख बाईस हज़ार क्वांटिटी की बहुत बड़ी क्वांटिटी होता है जो कि बाइंग साइड में हमें दिखाई दे रहा है। तो नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के लिए एक पॉजिटिव व्यू क्रिएट कर सकता है। अगर बात करेंगे यहाँ पे डिलीवरी क्वांटिटी की अगर बात करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे लगभग इक्कीस करोड़ पैंतीस लाख छत्तीस हज़ार छः सौ पचपन क्वांटिटी। परसेंटेज में देखें तो बाईस बासठ पॉइंट फाइव परसेंट क्वांटिटी जो कि होल्डिंग में जाता हुआ नजर आया आज की ट्रेडिंग सेशन में। दोस्तों दोनों कंडीशन हमारे लिए बिल्कुल पॉजिटिव है। दोनों कंडीशन हमें यही बता रहा है कि स्टॉक में ऊपर जाने का संभावना बिल्कुल हाई है, स्टॉक यहाँ से ऊपर बढ़ने का संभावना बिल्कुल क्लियर नजर आ रहा है। अब क्या कंडीशन बनेगा, कितना ऊपर जाएगा, डिटेल में समझते हैं चार्ट में। दोस्तों gmr infra को डिटेल में समझने के लिए सबसे पहले हम चार्ट को लगाएंगे यहाँ पे वीकली टाइम फ्रेम पे। जब हम चार्ट को वीकली टाइम फ्रेम पे नोटिस कर रहे हैं तो आप देखेंगे स्टॉक आपको क्लियरली यहाँ से higher high higher high condition बना के स्टॉक क्लियरली ऊपर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। और अभी की कंडीशन के हिसाब से देखेंगे स्टॉक में रेजिस्टेंस लेवल आपको 94 का नजर आ रहा है, जो कि gmr infra के लिए एक ऑल टाइम हाई बनाता हुआ नजर आ रहा है। नहीं सॉरी, ऑल टाइम हाई नहीं है यहाँ पे, सॉरी गलती हो गया। तो यहाँ पे देखेंगे स्टॉक के लिए रेजिस्टेंस लेवल नाइन्टी सॉरी एट्टी अस्सी रुपये पंचानवे पैसा में था और इसके जो ऑल टाइम हाई है वो आप देखेंगे 120 का है, ठीक है। और अभी स्टॉक जहां पे है आप देखेंगे स्टॉक ने ऑलरेडी अपना प्रीवियस का रेजिस्टेंस को ब्रेकआउट किया था। मैं आपको क्लियरली समझाता हूँ दोबारा पीछे लेकर। यहाँ पे देखिए ये वाला रेजिस्टेंस लाइन का हमने लाइन ड्रॉ किया एट्टी वन, एट्टी वन पकड़ लेते हैं, एट्टी पॉइंट नाइन फाइव है तो एट्टी वन पकड़ लेते हैं। तो जब स्टॉक ने यहाँ पे ब्रेकआउट किया इस लेवल का और ब्रेकआउट करने के बाद दोबारा उसी पॉइंट को आ रहा है तो यहाँ पे सपोर्ट लेकर ऊपर जाने का संभावना भी बन रहा है। एक और कंडीशन अगर आप देखेंगे स्टॉक में ट्रेंड लाइन आप इधर से ड्रॉ कर सकते हैं जो कि ये भी एक अपट्रेंड में है, तो मैक्सिमम संभावना यही रहेगा कि स्टॉक इसी को इस तरह से सपोर्ट लेके ऊपर बढ़ सकता है। जैसे कि हमने एनएसई में डाटा को देखा तो दोनों डाटा हमें पॉजिटिव नजर आया। एओम ऑर्डर में मतलब बाइंग बाइंग साइड में हमें दिखाई दे रहा है जो कि पॉजिटिव है और डिलीवरी क्वांटिटी पॉजिटिव नजर आया, तो संभावना हाई है स्टॉक इसी को सपोर्ट लेके इस तरीके से मूवमेंट बनाएगा। थोड़ा सा और क्लैरिटी के लिए मैं आपको लेके चलूंगा डेली टाइम फ्रेम पे। डेली टाइम फ्रेम पे क्या नजर आता है वो भी देखना बहुत जरूरी है हमारे लिए। एग्जैक्टली वही कंडीशन है, स्टॉक यहाँ से अपना ट्रेंड लाइन को सपोर्ट लेकर ऊपर बढ़ रहा है और अभी स्टॉक अपना सपोर्ट जोन पर है, तो मैक्सिमम संभावना है स्टॉक इस तरीके से मूवमेंट बनाएगा। अब जब स्टॉक इस तरीके से मूवमेंट बनाएगा तो इसका ऊपर क्या टारगेट रहेगा वो भी समझना हमारे लिए बहुत जरूरी है। हालांकि आप कहेंगे आपने एक टारगेट बताया 120 का, तो ये टारगेट तो है ही, लेकिन इसके बीच का क्या टारगेट रहेगा वो भी समझना बहुत जरूरी है, ठीक है। तो चलिए समझते हैं कि इसका बीच का क्या टारगेट रहेगा, यानी कि 94 और 120 के बीच में क्या टारगेट रह सकते हैं वो समझते हैं। तो टारगेट को फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, यहाँ पे सपोर्ट लेवल मैंने ऑलरेडी ड्रॉ कर दिया, आप इसको ध्यान में रख सकते हैं।
तो सपोर्ट लेवल यहाँ पर है जो हमने ड्रॉ किया हुआ eighty point eight five eighty one का रहेगा। और ये ये जो लेवल हमने ड्रॉ किया है फिबोनाची का लेवल है, ये बहुत अच्छा काम करता है। आप चाहो तो इसका बैक टेस्ट भी कर सकते हैं, मैंने किया हुआ है ऑलरेडी। और हमारे लिए पहला टारगेट यहाँ पे निकल कर आ रहा है one zero two point four five में और दूसरा टारगेट दिखाई दे रहा है एक सौ पंद्रह रुपये साठ पैसा में। और यहाँ पे जो टारगेट हमने डिसाइड किया था वन ट्वेंटी का, आप उसको भी फॉलो कर सकते हैं क्योंकि ये प्राइस सेक्शन बेस्ड है, ठीक है। तीसरा टारगेट आपको नजर आ रहा है one twenty eight point nine zero में है, चौथा target one thirty seven point one zero. दोस्तों यहाँ पे सारे कंडीशन को क्लियरली मैंने आपके सामने एक्सप्लेन किया, क्लियरली आपको समझाया। फिर भी दोस्तों मन में कोई डाउट है कमेंट करके जरूर पूछिए। वीडियो को लाइक करिए, आपकी छोटी सी लाइक मुझे इनकरेज करती है और भी अच्छे अच्छे स्टॉक को सिलेक्ट करके आपके सामने वीडियो प्रेजेंट करने के लिए। स्टॉक में दोस्तों बाय सेल होल्ड करने की कोई भी सलाह सुझाव नहीं है, वीडियो सिर्फ एक एजुकेशन पर्पज में ही बनाया गया। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।